दूरदृष्टि दोष फार साइटेडनेस हाइपरमेट्रोपिया। दूरदृष्टि दोष में मनुष्य की आँखें दूर की वस्तुओं को ठीक से देख पाती है, लेकिन पास की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाती। यानी आँख का निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर के अंतर के बजाय थोड़ा और दूर होता है। जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है, पास की वस्तु की प्रतिमा आँख में रेटिना दृष्टिपटल के पीछे बनती है। दूरदृष्टि दोष होने के दो संभव कारण हैं। नंबर वन, आँख की रेटिना दृष्टिपटल और लेंस की वक्रता कम हो जाने के कारण लेंस की अभिसरण शक्ति कम हो जाती है। नंबर टू, नेत्र गोलक के उत्तल हो जाने के कारण लेंस और रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाती है। उचित फोकल दूरी वाले उत्तल लेंस के चश्मे का उपयोग करके दूरदृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। इस लेंस के कारण प्रकाश की किरणें प्रसारित होकर आँख के लेंस तक पहुँचती है। इसके बाद आँख के लेंस से प्रसारित होकर रेटिना दृष्टिपटल पर छवि बनाती है। कभी-कभी यह दृष्टि दोष छोटी आयु में भी देखा जाता है। इसका कारण यह हो सकता है कि नेत्र गोलक थोड़ा चपटा होता है। इस प्रकार के दोष में अधिक परेशानी नहीं होती। इसलिए सही यंत्रों से बच्चों की आँखों की जाँच किए बिना हमें पता नहीं चलता कि बच्चे को दूरदृष्टि दोष है। सही समय पर इसका समाधान ना होने के कारण बड़े होने पर बच्चों को उनको चश्मा देकर भी उनकी दृष्टि में सुधार नहीं होता। इसी प्रकार उत्तल लेंस की फोकल लंबाई धन होती है, जिसके कारण दूरदृष्टि दोष वाले आँखों के लिए पॉजिटिव पावर वाला चश्मा होता है। दोष की डिग्री के आधार पर उत्तल लेंस की अलग-अलग आँखों के लिए अलग-अलग पावर होती है। नंबर थ्री, अल्प दूरदृष्टि दोष, प्रेस्बायोपिया। वह दृष्टि दोष जिसमें वृद्ध लोगों को चश्मे के बिना पास की वस्तुओं को आसानी से और स्पष्ट रूप से देखने में कठिनाई होती है, उसे प्रेस्बायोपिया अल्प दूरदृष्टि दोष कहते हैं। बढ़ती उम्र के साथ आँखों की समायोजन शक्ति आमतौर पर कम हो जाती है, यानी आँख के लेंस की मांसपेशियाँ लेंस की फोकल दूरी को बदलने की क्षमता खो देती है। वृद्ध लोगों का निकट बिंदु आँख में और पीछे चला जाता है, जिससे उनको चश्मे के बिना पास की वस्तुओं को आसानी से और स्पष्ट रूप से देखने में कठिनाई होती है। उचित शक्ति के उत्तल लेंस के उपयोग करने से यह दोष ठीक हो जाता है। यह लेंस प्रकाश किरणों को लेंस से टकराने से पहले ठीक से प्रसारित करता है। फिर लेंस से ये किरणें अधिक प्रसारित होकर रेटिना पर वस्तु की एक छवि बनाती है। कभी-कभी लोगों को पास रखी और दूर की भी वस्तुएँ ठीक से नहीं दिखती।
इस स्थिति में ऐसे लोगों में दूरदृष्टि दोष और निकट दृष्टि नियर साइटेडनेस मायोपिया ये दोनों दोष होते हैं। इस दोष को दूर करने के लिए बाईफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। बाईफोकल लेंस एक ऐसा लेंस होता है जिसका ऊपरी भाग अवतल होने से वह निकट दृष्टि दोष को ठीक करता है और नीचे का भाग उत्तल होने से दूरदृष्टि दोष को ठीक करता है। आजकल इस दोष को कॉन्टैक्ट लेंस या सर्जरी से ठीक किया जा सकता है। वस्तु का आभासी आकार अपैरेंट साइज ऑफ ऑब्जेक्ट। बच्चों, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है, आंखों से अलग-अलग दूरी पर समान आकार की दो वस्तुओं PQ और P1Q1 को देखते हैं। PQ वस्तु द्वारा आंखों पर बनाया गया कोण अल्फा यह P1Q1 वस्तु द्वारा बनाए गए बीटा कोण से बड़ा होने के कारण आंखों के पास रखी गई PQ वस्तु P1Q1 वस्तु से बड़ी दिखती है। इससे हम यह समझ सकते हैं कि आंखों को दिखने वाली वस्तु का आभासी आकार उस वस्तु द्वारा आंख के साथ बनाए गए कोण पर निर्भर करता है। इससे यह स्पष्ट होता है कि अल्फा बीटा से बड़ा है। PQ वस्तु P1Q1 से बड़ी दिखती है। जरा सोचो, हम छोटी वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देखने के लिए उन्हें अपनी आंखों के करीब क्यों लाते हैं?
वस्तु को आँखों के पास लाने से उसका आभासी आकार बढ़ जाता है, इस कारण वह साफ दिखती है।
बिल्कुल सही। किसी वस्तु को आंखों के पास 25 सेंटीमीटर से कम अंतर में लाने पर आंख के साथ वस्तु का कोण बढ़ने पर भी वह वस्तु धुंधली क्यों दिखाई देती है? पास की वस्तुओं को देखते समय आंख का लेंस फूल जाता है और उसकी फोकस लंबाई कम हो जाती है, इसलिए रेटिना नेत्रपटल पर वस्तु की स्पष्ट छवि बनती है। आंखों के लेंस की फोकल लंबाई को एक निश्चित दूरी से कम नहीं किया जा सकता, इसलिए एक स्वस्थ आंख 25 सेंटीमीटर से कम दूरी पर रखी वस्तु को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाती है।